Hello friends, welcome to back my YouTube channel. आज हम इस वीडियो के माध्यम से ऐकिक का नियम पढ़ेंगे। ऐकिक का नियम, एक वस्तुओं के मान से वांछित वस्तुओं के मान निकालने की विधि ऐकिक नियम कहलाती है। एक वस्तुओं के मान से वांछित वस्तुओं के मान निकालने की विधि ऐकिक नियम कहलाती है। चलिए क्वेश्चन है अगला, एक केजी आलू का मूल्य बारह रुपए है तो एक केजी आलू का मूल्य कितना होगा? यानी एक केजी आलू का मूल्य बारह रुपए है तो दस केजी आलू का मूल्य कितना होगा? बहुत ही आसान ट्रिक है और आसान ट्रिक के माध्यम से हम देखेंगे। चलिए देखते हैं। एक केजी, एक केजी बराबर होता है, एक केजी बराबर बारह रुपए है, एक केजी बराबर बारह रुपए दिया गया है। दस केजी आलू का मूल्य क्या, एक केजी आलू का मूल्य दस रु, बारह रुपए दिया गया, एक केजी आलू का मूल्य बारह रुपए है तो दस केजी, तो हम क्या करेंगे, दस केजी बराबर, तो दस केजी यानी तो क्या करेंगे, बारह गुणे दस, बारह दाहम क्या हो जाएगा, एक सौ बीस रुपए। यानी क्या कह सकते हैं कि यानी कि हम कह सकते हैं एक केजी यानी एक किलो आलू का एक किलो आलू का मूल्य बारह रुपए है तो दस किलो, दस केजी का मूल्य क्या होगा, तो एक सौ बीस रुपए होगा। जैसे मान लीजिए ऐसे ही एक केजी आम का मूल्य, ठीक है, आम का मूल्य बीस रुपए दे दिया गया है, ठीक है, तो क्या कहते हैं कि बीस रुपए दे दिया गया है, ठीक है, तो एक केजी का आम का मूल्य बीस रुपए है, ठीक है, तो आप बताइए कि एक केजी का आम का मूल्य बीस रुपए है तो थ्री केजी यानी तीन केजी का क्या होगा, तो आप क्या करिए, तीन का गुणा दो का गुणा तीन के साथ कर दिए, तीन दूनी छह यानी साठ रुपए होगा, कह सकते हैं कि साठ रुपए होगा, ये आंसर हो जाएगा। जैसे इसका आंसर ए हो गया तो इसका आंसर ए हो जाएगा। जैसे एक केजी का बारह रुपए था तो दस केजी का बराबर एक सौ बीस रुपए हुआ, तो एक केजी आलू का मूल्य बीस रुपए, तो तीन केजी क्या होगा, साठ रुपए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस के जी टमाटर का मूल्य बारह एक सौ बीस रुपए है तो एक के जी टमाटर का मूल्य कितना होगा? यानी कि दस के जी टमाटर का मूल्य, यानी दस के जी टमाटर का मूल्य, दस के जी टमाटर का मूल्य एक सौ बीस रुपए है तो एक के जी टमाटर का मूल्य कितना होगा? तो अब हम हम लिख सकते हैं दस के जी टमाटर बराबर एक सौ बीस रुपए है, ठीक है। तो हमें एक के जी बराबर क्या करना है, एक सौ बीस बटे दस, एक जीरो से एक जीरो डिवाइड हो गया, हम कह सकते हैं एक सौ एक बारह रुपए होगा, बारह रुपए, ठीक है। ऐसे ही दूसरा इसी में उदाहरण ले लेते हैं। देखिए पंद्रह के जी मूली बराबर कितने रुपए की है, तीस रुपए की, यानी पंद्रह के जी मूली तीस रुपए की है, तो एक के जी मूल यानी कि एक के जी मूली, एक के जी मूली बराबर कितने की होगी? तो हम क्या कर सकते हैं, तो तीस बट्टे क्या कर देंगे पंद्रह, पंद्रह दूना तीस बराबर हम लिख सकते हैं कि एक के मतलब कि एक के जी मूली का मूल्य बराबर ये दो रुपए है, ठीक है, ये हो जाएगा दो रुपए, यानी पंद्रह के जी मूली मूली का बराबर तीस रुपए है, ठीक है। तो एक, एक किलो मूली के मूल मतलब एक किलो मूली का रेट दो रुपए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच दर्जन केले का मूल्य एक सौ अस्सी रुपए है तो आठ केले का कितना होगा? यानी पांच दर्जन केले का मूल्य एक सौ अस्सी रुपए है तो आठ केले का कितना होगा? इसको देखिए, एक दर्जन, एक दर्जन बराबर बारह है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, पांच गुणे बारह, बारह पंचे साठ हो जाएगा। अब ठीक है, तो बारह पंचे साठ हो गया। अब हम क्या करते हैं कि एक सौ अस्सी में हम क्या करते हैं, साठ का भाग दे देते हैं। साठ कम छह कम बारह छत्तीस का अठारह, यानी एक सौ अस्सी आ गया, पूरा का पूरा कट जाएगा, यानी तीन आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, तो आठ का गुणा तीन के साथ कर देंगे, आठ त्रिक चौबीस, यानी इसका क्या हम कह सकते हैं कि यानी आठ केले का मूल्य क्या हो जाएगा, चौबीस रुपए हो जाएगा। वीडियो पसंद आया तो दोस्तों like share subscribe करना ना भूलें, बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे कोई भी वीडियो अपलोड होने के पहले सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद दोस्तों।